हूँ कि स्टूडेंट लाइफ के सामने जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनको हम कैसे फेस कर सकते हैं, उन चीजों के बारे में बात करता हूं मैं उसके ऊपर, ठीक है। और एक बात मैं आपको जो समझाना चाहता हूं वो ये है, ठीक है, वो मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं एक बात ये, वो ये है कि किसी भी चीज को पूरा करने के लिए उसके पहले उसका ख्वाब देखना पड़ता है, उसका एक सपना देखना पड़ता है, ठीक है। क्या आप समझते हैं कि सपने की डेफिनेशन क्या है? क्या आप जानते हैं सपने को क्या कहा जाता है, सपना क्या होता है? क्या आप समझते हैं? सपना एक ऐसी चीज होती है जिसको जब हम सोचते हैं सपने की तरह, तब वो तब वो इंपॉसिबल लगता है, इंपॉसिबल होता नहीं है। इंपॉसिबल लगता है कि असंभव है ये, पर असंभव होता नहीं है। अगर असंभव होता तो वो सपना ही ना होता। परंतु मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि सपने देखना जरूर बहुत जरूरी है। सोच को, आपकी सोच तय करती है कि आप कहां तक जा सकते हैं। अगर आपके सपने बड़े हैं तो आप बड़े रास्तों पर जा सकते हैं। एक बार किसी ने सोचा कि एरोप्लेन उड़ेगा, ठीक है, एक जहाज उड़ेगा, आदमी उड़ेंगे, भाई साहब आदमी उड़ने लगे। महात्मा गांधी ने सोचा कि देश आजाद होगा तो देश आजाद हुआ, यह उनका सपना था। ऐश्वर्या राय ने सोचा कि मैं मिस इंडिया, मिस वर्ल्ड, मैं एक एक्ट्रेस, एक सफल बनूंगी, तो वो बनी। शाहरुख खान ने सोचा, सलमान खान ने सोचा कि मैं एक दिन में, एक दिन मैं कामयाब एक्टर बनूंगा, वो लोग बने। मैंने एक दिन सोचा कि मेरा एक सेशन ऐसा होगा जिसमें आप लोग लाइव आएंगे, हम एनिमेशन के थ्रू मैथ सीखेंगे, ये आज पॉसिबल हुआ। और आपने ये सपना सोचा कि आप एक दिन जॉब लेंगे, घर पे आएंगे, मम्मी पापा का आशीर्वाद लेंगे, उनको खुशियां देंगे, ये आपका सपना है और ये सच होगा। मैं एक बात और बता देता हूं, सोच ऊंची रखना, सपने देखना एक हद तक सही है, पर उन पर काम करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। यह बात मैं आपको समझाना चाहता हूं। मैं और मैं आपको यही कहना चाहता हूं, सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, लाइक करना, जो भी साथी ऑफलाइन भी देखेंगे वो भी इस पर अपने विचार रखना कि कैसा उनको लगा, और लाइक जरूर करना। और एक एक बंदा, एक एक साथी, मतलब ये करे कि 10-10 20-20 बंदों को ये सेशन दिखाए अपनी जिम्मेवारी से। जितना ज्यादा आप सेशन को शेयर करेंगे, जितना ज्यादा आप लाइक करेंगे, और हां सब्सक्राइब करना मत भूलना, कहीं सब्सक्राइब करना भूल जाओ, सभी सेशन यहीं पर आने वाले हैं, ठीक है। तो हम यही उम्मीद करता हूं आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। आगे भी आपके लिए ऐसी क्लासेस मैं लेकर आता रहूंगा, पर डिपेंड करता है आपके विचार क्या है, आपको कैसा लगा। आज के सेशन को यहीं तक रखता हूं।